उसे नेतनियाहू को आखे ही नहीं दिखा रहा बलके इसराइली नागरिकों को मौत के नींद भी सुला रहा है इसराइल के पीएम बेन्यामिन नेतनियाहू आज की रात बहुत ज्यादा तनाव में है तहरान से तेलवीब तक मीटिंग हो रही है इस बीच एरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने ऐसा ओर्डर दे दिया है कि नेतनियाहू के विरोदी भी बोल रही है कि इसराइल में बगावत का वाइरस फैल चुका है एंप एंप एफ़ एछोयाव बशक्रूर क्स्क्राइब चुका है एन अफिकाद शे निल्खाम अबूर शिकूर खतुफीं गम निफसाती बशिकूर खतुफीं अफिकाद शे लो एतनी हटीफ ली बान्यान अजराइल के राश्टपती बैनियमिन नेतनियाहू तमतमाय हुए है घुसे से भरे है बंदक बनाए छे इसराइलियों की मौत ने देश को जगजोर कर रख दिया है अजारों लोग सड़क पर उतराए उसी के बाद नेतनियाहू का ये बयान आया है हाथ बंदे हुए हैं पैर बंदे हुए हैं पून से लगपत दिखाने के लिए शरीर पर लाल रंग का इस्तिमाल किया गया है ये प्रतिकातमक बंदक हैं जिने हमास ने पिछले साल अक्तूबर में इसराइल मगुश कर अबजे में ले लिया अब इनमें से ही छे लोगों की मौत की खबर आई है पूरे इसराइल में खलबली मच गई है ये पहली बार नहीं हुआ जब घाजा में आग उगलती इसराइल की तोपों की तरह ही इसराइल के भीतर लोग नेतनियाहू के खलाफ आग उगलने लगे है दोनों में फर्क बस इतना है कि घाजा में लाशे बिछ रही है और इसराइल में नेतनियाहू का स्तीफा मांगा जा रहा है छे बंदकों के मृत पाय जाने के बाद इसराइल के हजारों लोग शोक में डूग गए पिडित परिवारों और ज्यादतन लोगों ने ब्रधान मंत्री नेतनियाहू को दोशी ठहराया और कहा कि लगबग 11 महीने पुराने युद्ध को समाप्त करने के लिए हमास के साथ समझौते के माध्यम से उन्हें जिन्दा वापस लाय जा सकता था इसराइल के सबसे बड़े व्यपार संग हिस्ता दुरुत ने सोमवार को आम हरताल का अवान किया था जो युद्ध के शुरुवात के बाद पहली हरताल थी इसका मकसद बैंकिंग, स्वास्ति सेवा और देश के मुख्य एरपोर्ट सहित अर्थ्विवस्ता के प्रमुक्षेत्रों को बंद करना या बदित करना था नेतनियाहू उस प्रदर्शन से बॉकलाई दिखे नेतनियाहू मान कर चल रहे थे कि उनकी हमास के खिलाफ जंग की रणनीती सही ट्राक पर है इसराइल के भीतर भी लोग कम नहीं हैं जो हमास पर लगतार सेन दबाव बनाय रखने की नेतनियाहू की रणनीती का समर्तन करते हैं लेकिन हम लोगों का भी सबर टूट रहा है क्योंकि युद लंबाकिच रहा है और बंदत संकत ज्यों कत्यों है रצחो लग्या है इसराइल के कैई शहरों में पुलिस से प्रदर्शनकारी भिल गए पांच लाग से ज्यादा प्रदर्शनकारी सड़कों पर उत्रे इसराइल में इस प्रदर्शन ने फिर वो सवाल खड़ा कर दिया है कि नेतन्याहू हमास के अंत के लिए लड़ रहे है या बंदक बनाए अपने नागरिकों की रहाई के लिए प्रदर्शनकारी प्रदानमंत्री नेतन्याहू और उनकी सरकार पर बंदकों की रहाई के लिए ठोस पदम नहीं उठाने का आरोप लगा रहे है प्रदर्शन कारियों का मानना है कि नेतनियाहू अगर जंग रोकने का समझोता कर लेते तो बंदकों को छुडाया जा सकता था नेतनियाहू राजनितिक वजहों से समझोता करना नहीं चाहते हमास ने इसके लिए अपने लड़ाकों को आदेज भी दे चुका है अलजजीरा की रिपोर्ट के मताबिक खासिम ब्रिगेट के प्रवक्ता अबू वैदा ने कहा कि अगर इस्राइल की प्रधान मंतरी नेतनियाहू बिना समझोते के सेनने दबाव बनाकर बंदकों को छुडाने की कोशिश करेंगे तो हम उन्हें ताबूत में रखकर लोटाएंगे अब फैसला परीजनों के हाथ में है कि वो बंदकों को जिन्दा वापस चाते हैं या उनके शव हमास ने कहा कि बंदकों की मौत के लिए नेतनियाहू और उनकी सेना जिम्मेदार है 31 अगस को इसराइल को गज़ा में हमास की सुरंगों में छे बंदकों के शव मिले थे इसराइली सेना आईडियफ ने बताया कि सेनिकों के वहाँ पहुँचने से कुछ देर पहले ही हमास ने इन बंदकों को बरबरता के साथ मार डाला इसराइली डिफेंस फोस के मताबिक उन्हें इलाके में छे बंदकों के मौजूद होने की खबर मिली थी इस वज़े सेना बहुती सतर्पता के साथ आगे बढ़ रही थी इस बीच उन्हें हमास के एक सुरंग का पता चला यहाँ छानबीन के दौरान बंदकों के शब बरामत हुए हमास ने इसराइल के कुल 251 नागरिकों को बंदक बनाया था इन में से 97 अब भी हमास की कैद में है 105 बंदकों को पिछले साल नवंबर में हुए सीसफायर में रिहा कर दिया गया था वहीं करीब 33 लोगों की मौत हो चुकी है नेतनियाहू अपनी जंता से माफी मांग रहे हैं कि वो बंदकों को बचा नहीं पाए लेकिन नेतनियाहू के दिमाग में इस वक्त हमास को खौलते कड़ाई में तलने वाला प्लान भी चल रहा है नेतनियाहू पहले भी कह चुके हैं कि जब तक हमास के अंतिमातंकी का खात्मा नहीं हो जाता वो जंग नहीं रोकने वाले लेकिन 11 महीनों के युद्ध में हमास तभा जरूर हो रहा है पर घुटने टेकने के लिए मजबूर नहीं हो रहा अब तक जिन बंदकों की रहाई के नाम पर इसराइल ने गाजा पर हमला किया उन बंदकों को ही हमास मौत के घाट पार रहा है छे बंदकों की हत्या की खबर उस वक्त आई है जब नेतनियाहू गाजा में इसराइली बंदकों की जान बचाने की बजाए गाजा और मिसर के बीच सीमा पर रणनीतिक गल्यारे पर इसराइली सेनिकों को बनाये रखने को प्राक्मिक्ता देने का फैसला किया फिलडेलफिय कॉरिडोर पर इसराइली सेनिकों की मौजूदकी बनाये रखने के नेतनियाहू और रक्षा मंत्री यॉफ गैलेंट के बीच वाक्यूद छड़ गया था फिलडेलफिय कॉरिडोर एक संकरी भूमी पट्टी का इसराइली कोड नाम है जिसकी लंबाई 14 किलोमीटर है जो गज़ापट्टी और मिसर के बीच की सीमा पर स्थित है हमास के लिए फिलडेलफि कॉरिडोर एक महतपूर सप्लाई लाइन है इसकी नीचे की सुरंगों का उप्योग हतियार, इंधन, भोजन और दूसरी जरूरी आपूर्ती लाने के लिए किया जाता है जो गज़ा में इसके सैन्य अभियानों और नागरिक शासन दोनों को बन पूरी दुनिया के नजर है क्योंकि हमास अब भी पूरे ताव से नेतनियाहू को आखे ही नहीं दिखा रहा बलके इसराइली नागरिकों को मौत के नींद भी सुला रहा है इसराइल के पी-एम बेनियामिन नेतनियाहू आज की रात बहुत ज्यादा तनाव में है तहरान से तेलवीब तक मीटिंग हो रही है इस बीच एरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने ऐसा और अगावत का वाईरस फैल चुका है एंप एफ़ एख़ श्याद श्याद चुका है अमतमाय हुए हैं गुस्से से भरे हैं बंदक बनाए च्छै इसराइलियों की मौत ने देश को जगजोर कर रख दिया है अजारों लोग सड़क पर उतर आए उसी के बाद नेतनियाहू का ये बयान आया है हाथ बंदे हुए हैं पैर बंदे हुए हैं उन से लगपत दिखाने के लिए शरीर पर लाल रंग का इस्तिमाल किया गया है ये प्रतिकातमक बंदक हैं जिने हमास में पिछले साल अक्तूबर में इसराइल मगुश कर अबजे में ले लिया अब इन में से ही छे लोगों की मौत की खबर आई है पूरे इसराइल में खलबली मच गई है गर में ही घिर गए प्रधान मंत्री नेतन याहू छे बंदकों की हत्या से इसराइल में कोहराम प्रधर शनकारियों की मांग नेतन याहू दे इस्तीफा ये पहली बार नहीं हुआ जब गाजा में आग उगलती इसराइल की तोपों की तरह ही इसराइल के भीतर लोग नेतन याहू के खिलाफ आग उगलने लगे हैं दोनों में फर्क बस इतना है कि गाजा में लाशे बीच रही है और इसराइल में नेतन याहू का इस्तीफा मांगा जा रहा है। छे बंदकों के मृत पाये जाने के बाद इसराइल के हजारों लोग शोक में डूब गए। पीडित परिवारों और ज्यादतन लोगों ने ब्रधान मंत्री नेतन याहू को दोशी ठहराया और कहा कि लगबग 11 महीने पुराने युद्ध को समाप्त करने के लिए हमास के साथ समझोते के माध्यम से उन्हें जिन्दा वापस लाय जा सकता था। इसराइल के सबसे बड़े व्यापार संग हिस्ता दूत ने सोमवार को आम हरताल का हवान किया था जो युद्ध के शुरुवात के बाद पहली हरताल थी। इसका मकसद बैंकिंग, स्वास्थ सेवा और देश के मुखे एरपोर्ट सहित अर्थ विवस्ता के प्रमुक्षेत्रों को बंद करना या बदित करना था। नेतनियाहू स्प्रदशन से बॉकलाई दिखे, जो हमास पर लगतार सेन दबाव बनाए रकने की, नेतनियाहू की रन नितिका समर्तन करते हैं, लेकिन हम लोगो का भी सबर टूट रहा है, क्योंकि युद्ध लंबाकिच रहा है, और बंदत संकत ज्यों कत्यों है रצחो लोगों के लिएसा है, लाओतार मत रहें लेकाट रखे से बॉकलाईाख जाए लेके लिए कर्दाटारीन से, जलो है तשब लगतारी मास पेसे बॉकलाई बनाए घाश्याना क्या गांद इसराइल के कैई शहरों में पुलिस से प्रदर्शनकारी भिल गए पांच लाग से ज्यादा प्रदर्शनकारी सड़कों पर उत्रे इसराइल में इस प्रदर्शन ने फिर वो सवाल खड़ा कर दिया है कि नेतन्याहू हमास के अंत के लिए लड़ रहे हैं या बंदक बनाए अपने नागरिकों की रहाई के लिए प्रदर्शनकारी प्रदानमंत्री नेतन्याहू और उनकी सरकार पर बंदकों की रहाई के लिए ठोस्क अदम नहीं उठाने का आरोप लगा रहे हैं प्रदर्शन कारियों का मानना है कि नेतनियाहू अगर जंग रोकने का समझोता कर लेते तो बंदकों को छुडाया जा सकता था नेतनियाहू राजनीतिक वजहों से समझोता करना नहीं चाहते तो बंदकों को ताबूदों में रखकर इस्राइल बेड़ने के बाद हमास में इस्राइल के लिए चिताबनी जारी की है हमास ने कहा कि अगर इस्राइल की सेना ने उन पर दबाओ बनाना बंद नहीं किया तो वो बंदकों को ताबूदों में रखकर इस्राइल भेजेंगे हमास ने धमकी देते हुए कहा कि इसके लिए वो अपने लड़ापों को आदेश भी दे चुका है अलजजीरा की रिपोर्ट के मताबिक खासिम ब्रिगेट के प्रवक्ता अबू उबैदा ने कहा कि अगर इस्राइल की प्रधान मंतरी नेतन याहू बिना समझोते के सेनने दबाओ बनाकर बंदकों को छोड़ाने की कोशिश करेंगे तो हम उन्हें ताबूत में रखकर लोटाएंगे अब फैसला परीजनों के हाथ में है कि वो बंदकों को जिन्दा वापस चाते हैं या उनके शव हमास ने कहा कि बंदकों की मौत के लिए नेतन याहू और उनकी सेना जिम्मेदार है 31 अगस को इसराइल को गजा में हमास की सुरंगों में छे बंदकों के शव मिले थे इसराइली सेना